पूरी देश और दुनिया में एक ही चर्चा है, राम आएंगे। 22 जनवरी को अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा पर सारा जैसे संसार या पूरे देश के तमाम सारे लोग एक टक निगाह लगाए हैं, बैठे हैं, इंतजार कर रहे हैं कि प्रभु की वो प्राण प्रतिष्ठा में वो भी साक्षी होंगे। वो संकल्प जो लिए गए साधु संतों के वो पूर्ण होंगे, वो पूर्ण आहुति पड़ेगी। और ऐसे यज्ञ में साक्षी बनने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री, जिन्हें आप प्यार से कहते हैं अपने बाबा बागेश्वर जी।
धन्यवाद आपका और आपके सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद। भैया जी बहुत अद्भुत कहें।
<laughs> मैं तो कह रहा हूं कि ये दृश्य कितना सुंदर है, देखिए पीछे जरा।
हाँ, वाह अद्भुतम। पहले लोग कहते थे राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे, अब लो बन गया है।
हाँ, आप देख लीजिए।
अब राम लला हम आएंगे, कृष्ण जन्मभूमि जाएंगे।
हाँ, आ, आपके साथ अच्छी बात यह कि एक जगह से दूसरी जगह खोल देते हैं आप। मैं आऊंगा वहां भी आऊंगा, लेकिन एक बात बताइए, राम की जो धनुष वाली है या वो ठुमक चलत रामचंद्र, कौन सा अच्छा लगता है आपको?
जी, जी, रामचंद्र बाजत पैदल।
दृश्य कौन सा अच्छा लगता है?
राम तो वीर हैं, रघुवीर हैं।
अच्छा,
हमें वीरत्व तो बहुत पसंद है। वीरता इसलिए वर्तमान समय के लिए, वैसे तो राम लला ही प्रिय है।
आय है, हाँ लला, हाँ, राम ही केवल प्रेम प्यारा, वही अच्छा लगता है।
राम लला वो निश्चल है, लला लला वो निश्चल है, प्रेम प्यारा <laughs> बिल्कुल वो प्रिय है। लेकिन वर्तमान समय में प्रत्यंचा पर चढ़ाए हुए कान तक तीर, और वो तीर जो भेदन कर दे अधर्म का, अधर्मियों के उन विचारों का, उन विकारों का।
लेकिन
हमें लोगों को नहीं मारना, उनके विकारों को
अरे अपने ही तो सब हैं, किसको मार रहे हैं आप? किनको मारेंगे?
इसीलिए तो विच, इसलिए तो विचार,
अपने ही तो ये भी हैं, वो भी हैं, ये भी हैं, ये भी हैं, सब हैं, किसको मारना है?
इसीलिए विचार बदलने की बात कर रहे हैं। हमने कहा ना, विकारों पर विचारों पर तीर मारना है। विकार मिट गए, विचार बदल गए, तो राम का ये तीर का प्रत्यंचा का जो ये विग्रह है, ये विग्रह मानो सफल हो गया। फिर राम की चित्र की नहीं, चरित्र की जरूरत जो है इस देश को, वो पूर्ण हो गई। और हमारे कोई विरोधी नहीं, हम किसी के विरोधी नहीं, हम सबके हैं और राम सबके हैं, ये सिद्धांत प्रतिपादित हो जाए।
ये एक शब्द चल रहा है आजकल, वो राजनीति में भी खूब चलता है, कट्टर, है ना?
हाँ, कट्टर <laughs>
आपने सुना है ना? <laughs> सुना है ना? कट्टर राजनीतिक, कट्टर देशभक्त, कट्टर, कट्टर हिंदू।
हाँ, राम भक्त, कट्टर हिंदू, हाँ,
आप कहां?
हम कट्टर मानवतावादी।
तो फिर काहे के लिए धनुष किसी तरफ?
बिल्कुल जरूरत है। अगर ये जरूरत ना होती तो राम जी क्यों लेते, रावण ही क्यों मरता?
रावण तो प्रतीक है ना उस बुराई का और उस तमाम सारे अहंकार का।
बस उसी बुराई के प्रति, उसी बुराई के प्रतीक जितने लोग हैं उनके अंदर जो बढ़ा हुआ अहंकार है उसके लिए यह विग्रह बहुत जरूरी है। उनके विचारों को बदलने के लिए, विकारों को मिटाने के लिए, सद्विचारों को जगाने के
तो महाराज जी आपसे लोग डरते भी हैं, कहते पता नहीं ये कहते हैं ना कि कौन सा हिंदुस्तान हिंदुओं का कट्टर वाला, तो कुछ लोग आपसे सहम जाते हैं।
लिए। डर जरूरी है। बिना इनामानत जलद जड़, बिना इनामानत जलद जड़ गए तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब भय बिन होए ना प्रीत।
अरे तो डर का ना होना,
हम नहीं कह रहे, रामायण कह रही है। अब रामायण गलत होगी तो हम बदल जाते।
बैर न करू काहू सन कोई, राम प्रताप विषमता खोई।
हाँ,
फिर
हम बैर नहीं करें, बैरी नहीं, हमारा कोई बैरी नहीं। हमने कहा शत्रु हमारा कोई, हमारा कोई शत्रु नहीं, हम किसी के शत्रु हम, लेकिन विचारों के, आप अगर आपके विकार और विचार ठीक नहीं, हनुमान जी का काम क्या? विकारों को मिटाना, विमल मति करना। श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार, बरनौ रघुबर विमल जस, मल को हटाकर विमल कर देना, यह हनुमान जी का काम है। हम अपने इष्ट के आराध्य के पद चिन्हों पर चल रहे हैं।
तो प्रेम से करेंगे ना।
हमने कभी के सत्र नहीं उठाया, हमने कभी गुंडागिर्दी नहीं की, कानून हाथ में नहीं लिया, कानून हाथ में न लेने के लिए कभी प्रोत्साहित नहीं किया, हमने आंदोलन की बात नहीं की, हमने कभी चक्का जाम की बात नहीं की, हमने सिर्फ अपने मन की अशांति के जो उद्भाव हैं उन भावों को मिटा करके सद्भावों को जगाने की बात की।
कभी कभी हैदराबाद वाले आपके खिलाफ बोलते हैं, हैदराबाद वाले खिलाफ क्या बोलते हैं, आपके विचारों से एकदम उधर वो कट्टर हो जाते हैं और लगता है आप भी कट्टर हो जाते
उल्लू को दिन से परहेज है।
हैं। अब आप लीजिए वो उल्लू कह देते हैं।
<laughs> उदाहरण है, हमने उनको उल्लू नहीं कहा, उदाहरण है, उदाहरण है। हम तो गांव के आदमी हैं, उदाहरणों पर बहुत जीते हैं, हमारे पास ऐसे उदाहरण है, हमने कह दिया।
अच्छा, जब मैं आगे बढ़ता हूं, आपको तो निमंत्रण मिल गया ना?
हाँ मिला।
<laughs> बहुतों को नहीं मिला।
अब क्या बताएं, राम जी जिनको बुलाते हैं वही जाते हैं, सब नहीं जाते हैं।
अच्छा, जिनको मिला वो नहीं जा रहे हैं तो क्या कहेंगे?
और वो बड़े वाले अभागी हैं, जितना कोई नहीं है उनसे बड़ा अभागी हो। जिस दर्शन के लिए लाखों लोग चले गए, प्राणाहुति दे दी, संत महात्माओं ने तन त्याग दिया। हमारी 500 वर्ष के इस इतिहास में, 500 से ज्यादा के इतिहास में करोड़ों लोगों ने जिस दृश्य को देखने के लिए तपस्या की, जप किया, तप किया, आंदोलन किए, नहीं देख पाए। हम उन भाग्यशाली लोगों में हम देख रहे और हम जाना छोड़ दें। निमंत्रण की भी जरूरत नहीं, इनविटेशन की जरूरत नहीं है, भैया वहां तो पहुंच जाना चाहिए। लेकिन हाँ, ट्रस्ट का प्रोटोकॉल है 22 तारीख का, उसको निभाकर फिर खूब दर्शन करना चाहिए। जिनको मिला वो अभागी, जो जा नहीं रहे, जो जा रहे वो बड़े भाग्यशाली हैं, क्योंकि राम जी बुला रहे।
और जो जा नहीं, जिनको मिला और नहीं जा रहे हैं वो,
वो अभागे हैं, अभागे, अभागे मतलब जानते हो,
हाँ, और तो फिर वो स्वामी निश्चलानंद जी ने कहा कि सब काम मोदी जी ही करेंगे, तो क्या शंकराचार्य जी जाके वहां ताली बजाएंगे?
वो हमारे धर्म के प्रधानमंत्री हैं, पुरी वाले निश्चलानंद, बहुत ज्ञानी, अद्भुत।
बहुत
हम जगतगुरु तुलसी पीठाधीशो धर्म चक्रवर्ती पद्म विभूषण गुरुदेव भगवान के बाद न्यायपूर्ण तरीके से कोई हमसे पूछे तो पुरी वाले शंकराचार्य जी का नाम बहुत आता है। सिद्धांतिक बात, शास्त्रोक्त बात, न्याय के भी ज्ञाता है, तो वो अद्भुत है।
न्याय के भी ज्ञाता है, हाँ, तो वो कहते हैं
उनके विचारों पर हम कुछ कह नहीं सकते, उनके मत, उनके विचार के बात। हमें राम जी को देखने जाना है, हमें काम राम जी से।
अब सब देखिए, आप जब हैदराबाद की बात आती है तो तुरंत कह देते हैं, और जब आपको बात कोई और कहनी होती है तो आप धीरे से चुप हो जाते हैं।
बिल्कुल भी चुप नहीं होते, बोले हम बराबर, पर उतना ही बोले जितना अपना क्षमता है, क्योंकि हम ज्ञानी नहीं, हम तारा, हमारे पास उतना कोई पद भी नहीं।
अरे आप तो अतुलित बलधाम में हैं।
हमारे सरकार अतुलित बलधाम है, हम उनके दासानुदास हैं।
<laughs> अच्छा, वो जो कह रहे हैं कि रामचंद्र जी मांसाहारी,
<laughs> ये मूर्ख हैं, इन्होंने राम को नहीं पढ़ा, प्रभु श्री राम को नहीं पढ़ा, इन्होंने समझा भी नहीं।
धीरोदात्त नायक,
ज्ञानी है नहीं, अज्ञानी अपने आप को मानते नहीं। ये वो ज्ञानी है नहीं, अज्ञानी अपने आप को मान नहीं रहे, इसलिए उनकी मति खराब हो गई। और भगवान इनको सदगति दे और शुद्ध मति दे, ये ईश्वर से प्रार्थना है। अब प्रभु श्री राम को जानो पहले, रामचरित मानस पढ़ो, गढ़ो, समझो। खेल ही खेल सकल नृप लीला।
हम्म,
लीला तो करते हैं, लेकिन परमात्मा ने अमर्यादित काम नहीं किया। वो ब्रह्म जो शत्रु के साथ भी अमर्यादित काम नहीं करता, वो ब्रह्म नारायण नर बनकर आया, वो ऐसा कार्य करेगा। मूर्खतापूर्ण बात है। न राम को जाना है, न उन्होंने रामत्व को जाना।
माफी मांग ली उन्होंने बाद में।
मांगना ही चाहिए, उन्होंने बोलना भी नहीं चाहिए, उन्हें तो ना बोलने का अधिकार है।
और तो जो खाते हैं वो,
जो खाते हैं वो राक्षस वृत्तियां हैं और उनको कोई समझा भी नहीं सक-, सकता है। पशुओं के नियम है, इंसानों को कोई नियम नहीं। पशुओं के नियम है। गाय भूखी हो, आप उसके सामने आ, शेर का भोजन रख दो, वो नहीं खाएगी। शेर भूखा हो, पिज्जा रख दो, नहीं खाएगा। आदमी को कुछ भी दे दो, वो सब खा जाएगा। ज्यादा समझाओ तुम्हारी खोपड़ी खा जाएगा। <laughs> ये भैया जी कहे ना,
महाराज जी आपकी पोटली में क्या है ये बताइए।
ये हमारी पोटली गुरुदेव भगवान की दी हुई।
जय हो नारायण।
ये हमारे गुरुदेव भगवान पूज्य दादा गुरु जी हमको जो ये हाँ साथ में लेके माला झोली जो गुरुदेव भगवान का प्रसाद है वो ये है।
हाँ, इसको साथ में लेके चलते हैं आप।
पुरानी मालाएं हैं जो गुरुदेव भगवान जिसको जपते थे, उन्होंने हमको जो है सौंपी थी।
जय हो नारायण जी।
हमारे पास संपत्ति के रूप में यही है।
क्यों?
हमारी
आपके पास तो लोग कहते हैं कि अच्छा हाँ अच्छा आपने बताया संपत्ति के नाम पे, तो लोग कह रहे हैं कि कुछ लोग हैं जो हम कहीं देख रहे थे ने, नेट पर, तो लोग कि ये सबसे महंगे कथावाचक, सबसे प्रसिद्ध कथावाचक,
<laughs>
और एक डोगरे जी थे जो खुद बना के खाते थे, एक थे बीएचयू कथावाचक थे रामकिंकर जी, बीएचयू में थे।
कथावाचक अद्भुत राम किंकर बीएचयू में डोंगरे जी अद्भुत।
तो आप, आप अपने को कहां मानते हैं इसमें जो सबसे प्रसिद्ध, सबसे महंगे, सबसे
हम इन सबसे परे हैं, ना हम महंगे हैं ना हम प्रसिद्ध हैं। सिद्धि और प्रसिद्धि राम जी की है। हम जिनके नाम से खा रहे हैं, जिनके नाम से चल रहे हैं, हम कुछ भी नहीं, हम एक गिलहरी की भूमिका निभाने वाले माइक सिस्टम। रही बात महंगी या सस्ते की, हमने कभी दक्षिणा नहीं मांगी।
हम्म
हाँ, उसके पीछे नहीं नहीं, हमको बहुत बुरा भी नहीं लगता, बुरा भी नहीं लगता।
आपको अच्छा नहीं लगता कि सबसे सबसे हम्म हम्म ईमानदार आदमी हैं आप, बिल्कुल।
हाँ, हमको बुरा भी नहीं लगता। कोई दे देता है, मना नहीं करते। हमारे पीछे पांच लाख लोग प्रतिदिन भंडारा पा, हर महीने भंडारा पा रहे हैं, पांच लाख लोग। एक सौ इक्यावन बेटियों का विवाह एक मार्च से आठ मार्च में, उन गरीब बेटियों का जिनके माँ बाप नहीं है, जिनका कोई नहीं है, जिनकी बड़ी बहन मजदूरी कर रही और शादी नहीं की कि हम दो बहनों की शादी करवा सकें।
हम्म
हम इन कथाओं से हमें मिलने वाले, कथा की दक्षिणा तो दो गई, आप हमें दो, आपकी दक्षिणा से हम उन बेटियों का घर अगर बसवा पा रहे हैं, गरीबों को अगर भोजन दे पा रहे हैं, तो हम महंगे ठीक है।
तो कह रहे कथा वाले वो सबसे महंगे वाले हैं, वो सबसे भी,
अगर उनको लगता कि ये महंगापन है तो महंगा है, हम बहुत ठीक है, लेकिन हमारी कथा बिकाऊ नहीं,
हाँ क्या बात है।
हमारी कथा बिजनेस नहीं है, हमारी कथा व्यापार नहीं है, और हम कोई एक्टर या अभिनेता अभिनय मंच करने वाले व्यक्ति नहीं है कि आप हमको दक्षिणा की दम पर बुला लो। आस्था की दम पर बुलाओगे तो बागेश्वर पीठ तुम्हारे पास आएगी, नहीं तो तुम डूब मरो चुल्लू भर पानी में। तुम अरबपति नहीं, निप्रति, लोकपति या इंद्रपति भी होना, हमारे लिए तुम तुच्छ से एक साधारण व्यक्ति रहोगे। राम भक्त होगे तो तुम हमारे सिर पर बैठोगे, हम तुम्हारे घर चले आएंगे।
ये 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 भक्त का अहंकार बोल रहा है या भक्त की भक्ति स्वाभिमान बोल रहा है?
स्वाभिमान, स्वाभिमान, अभिमान नहीं, स्वाभिमान। हनुमान जी जैसे, अंगद जी जैसा रावण के सामने पैर जमा दिया तो रावण ने भी पूछा, ये तुम्हारा अहंकार बोल रहा या तुम्हारे प्रभु की दम बोल रही? तब उसने कहा, ये प्रभु की कृपा बोल रही।
क्या बात है, वाह। मैं देख रहा था, बहुत ध्यान से आपको देख रहा था, आपके पैर में आलता लगा है
<laughs> अभी हम रामेश्वरम अनुष्ठान में थे आपके आने के पूर्व।
जी, वो सुंदर लग रहा है देख के।
<laughs> तो वहां पर जो यज्ञ में बैठने की,
वैसे आपको आपको तो बहुत सारे लोग ने कहा होगा कि आप बहुत सुंदर और सु-, बड़े सुंदर व्यक्तित्व वाले हैं, वस्त्र भी आपके और आपके।
कपड़ों के नाम पे कंबल है।
ये तो, ये तो आपने ना कहा कि वो जैसे सुदामा से और राम का, कृष्ण का है संवाद वो है, लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूँ, लोग कहते तो होंगे ना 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 ना, ये कतई नहीं।
वैसे हम आपसे हम जीत नहीं सकते, ये तय है। <laughs> आ,
मैंने तो सिर्फ ऐसा सुंदर कह रहा हूँ आपको, और तो कुछ कुछ कहा।
लोग बोलते अपनी अपनी मति से, सबकी दृष्टि है। किसी को सुंदर दिखाई देते तो किसी को पाखंडी दिखाई देते, हम दोनों सुनते।
किसी को ढोंगी भी दिखाई देते हैं, किसी को किसी, वो उनकी मति विचारों कि हैं कोई नहीं वो, हैं कोई नहीं वो, वो खुद को नहीं देख पाए हैं तो दूसरों को देखने चले हैं, तो वो हैं कुछ भी नहीं, वो उनकी मति है।
जो जो ढोंगी कहते हैं वो कौन है? हाँ, जो आपको शास्त्रार्थ में बुला लेते हैं।
और कईयों की मति डिस्टर्ब हो जाती है, सुमति नहीं है उनके पास, इसलिए उनकी बुद्धि ऐसी है, कुमति
अच्छा, उनको क्या कहेंगे जो ये कह रहे थे कि भाई विग्रह तो रहे वहां पे रामलला का, तो फिर मूर्ति की प्रतिष्ठा क्यों?
है नहीं। विग्रह है पर दूर से सबको दर्शन हो पाए, ये व्यवस्था है
तो उन्होंने कहा कि जो विपक्ष के लोग हैं, नाम लेना कि क्या आप भी जानते हैं, तो उन्होंने कहा कि क्या जरूरत थी मूर्ति की।
जी। हमारी मति अगर आप पूछो तो हम बोल रहे हैं, हाँ हाँ, तो हाँ बहुत जरूरत है।
हाँ, आप ही की मती पूछ रहे हैं।
रामलला छोटे थे तो 500 साल तक परेशान किया, अब थोड़ा बड़े हो गए, ठिकाने लगे रहेंगे।
<laughs> आप कभी यही तो ना, आप जब शब्द इस्तेमाल करते थे ठिकाने, तो लोगों को डरा देते हैं, हैं।
ये डर नहीं है, ये सिर्फ प्रभाव बताना है कि वो जब एक बाण में समुद्र सोख सकते हैं तो तुम्हारी नानी याद आ जाएगी, इसलिए सावधान। <laughs>
अच्छा, ये कथा में आजकल रोचकता पैदा करने के लिए होता है ये शब्दों का।
बिल्कुल भी नहीं, ये रोचकता पैदा करने, ये वीरत्व जगाने के लिए होता है, क्योंकि आज तक की कथाओं में सिर्फ राम को रोते हुए बताया, हा सीते हे सीते, हमारा राम वीर है, हम वीर राम के उपासक हैं, रघुवीर हैं। वो अगर रघुवीर हैं तो लक्ष्मण वीर हैं, हमारे इष्ट महावीर हैं।
आपने पर ये सवाल का जवाब नहीं दिया कि राम ही केवल प्रेम प्यार, राम को तो सिर्फ प्रेम अच्छा लगता है, भाव से भाव, भाव से पाया जा सकता है।
तो हम भाई को भाई न खालस हूं, नाम जपत मंगल दिशित हूं। भगवान कहते भाव का भूखा हूं मैं, भाव ही एक सार है।
हाँ हाँ।
लेकिन वर्तमान समय में भाव के साथ साथ सबरी के भाव की आवश्यकता है।
अच्छा गुरुजी मत बताइए मुझे, आप बार बार ये कहते हैं, आप बार बार ये कहते हैं वर्तमान समय में, वर्तमान समय में, वर्तमान समय तो बहुत अच्छा है,
जवाब तो ले लो। हाँ, आ गया है ये वर्तमान समय कहते कहते। <laughs> उस वक्त जब कह रहे थे <laughs> तब ठीक नहीं था, अब आ रहा है।
तो यहाँ पे खरदूषण <laughs> तो यहाँ खर, तो यहाँ, तो यहाँ कौन खरदूषण है जो आपको बार बार दिख रहा है? ये देश अपना है, सुंदर है, नदियां है, पर्वत है, पहाड़ है।
हमें बिल्कुल दिख रहे हैं आप, अब हमें पता नहीं कि अब आपने सुना नहीं, हमें तो बहुत दिख रहे हैं ऐसे खरदूषण।
एक का नाम बताइए।
सुंदर हैं, सब कुछ है, राम राज्य की स्थापना की ओर भारत बढ़ रहा, लेकिन रामचरितमानस को फाड़ा जा रहा, पालघर के संतों को मारा जा रहा, राम को काल्पनिक बताया जा रहा, राम के ऊपर उंगली उठाई जा रही, राम मंदिर नहीं विद्यालय अस्पताल बनने चाहिए। इन्होंने कभी ये नहीं कहा मस्जिद की जगह अस्पताल बनने चाहिए या चर्च की जगह विद्यालय बनने चाहिए, राम मंदिर की जगह अस्पताल बनने चाहिए। ये खरदूषण नहीं तो कौन है? ये रावण के खानदान के नहीं है तो कौन है जो राम को मांसाहारी कहते हैं, जो राम के होने के सबूत मांगते? अरे राम सेतु नहीं है, राम से तू है।
ये जानने और समझने को मजबूर नहीं है, समझने को तैयार नहीं, ये खरदूषण के गए गुजरे बेटे हैं। अगर ये भी कहें तो बहुत कम है। इसलिए हम कहते हैं हम वीरत्व के उपासक हैं। राम वीर हैं, रघुवीर हैं, हम उपा हाँ हम क्रोधी नहीं हैं, हम कट्टर भी नहीं, अति कट्टर हैं राम जी के सेवक, और हम प्रभु श्री राम की अवहेलना नहीं सुनेंगे।
हमें तो ये शब्द है जिसे कहते हैं कि सामंजस्य,
बिल्कुल है। <laughs>
सामंजस्य बैठा लेना चाहिए। और
पर जब सामंजस्य ना बने तो सामंजस्य ना बैठाने वाले को मिटा देना चाहिए।
इतने लोगों को,
कुछ सुधर जाएंगे, कुछ सिधर जाएंगे।
और अगर दृष्टि से सबको, समय एक दृष्टि से सबको देख लिया जाए तो क्या नहीं अच्छा हो जाएगा?
बस वो राम मंदिर की स्वागत कर लें तो क्या बुरा हो जाए।
तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया तो अब तो सबने मान लिया। अच्छा ये एक बात बताइए, वो सुप्रीम, कुछ लोग ये कहते हैं, हाँ,
अगर सबने मान लिया तो फिर ये प्रश्न क्यों जो अभी आपने पढ़े कुछ देर पहले,
हम्म
सबने मान लिया तो ये प्रश्न उठाने वाले कौन?
हम्म,
तो फिर ये राम के ऊपर उंगली उठाने वाले
तो रामचरितमानस को फाड़कर क्या लगता है कि राम के चरित्र को या राम के नाम को या राम के अस्तित्व को कम किया जा सकता है?
कम नहीं किया जा सकता है, पर दाग पहुंचाया जा सकता है, प्रभाव तो घटाया जा सकता है। राम मिटे नहीं, पर 500 सालों झोपड़ी में तो रहे।
हम्म, ये आस्था पर चोट होती है।
राम हटे नहीं, आस्था पे तो चोट पहुंची। हमारे जैसे साधारण लोगों के जीवन में तो मानो एक काली रात ही थी। हमारी आस्था उनसे, भाई हमारा बाप है, और बाप अगर बीमार पड़ा या झोपड़ी में पड़ा तो बेटों को तो दुख होगा। शायद आप भी एक पिता के पुत्र हैं तो आपको कष्ट हुआ होगा।
हम्म हम्म,
और ये परम पिता है हमारे, हमें तो कष्ट हुआ।
इस देश का नायक है।
हाँ, और किसी को अगर कष्ट नहीं हुआ तो ये उसकी दुर्दशा की बात है।
तो ये बात सही है कि हमारे आदि पुरुष या हमारे पिता वही हैं, हम सारी उनकी संतान हैं। ये बात आप
बिल्कुल सब नचावत राम गोसाई बंधो कीट मरकट की नाई, सबके राम हैं और राम के सब हैं, पर जो बेटा बाप को भूल गया उसको परिचय करवाना गुरुओं का काम है।
हम्म,
वो हम अपना काम निभा रहे। अब निभा कैसे रहे? प्रेम से भी, कथा सुना करके भी, और चमत्कार दिखा करके भी, और जरूरत पड़ने पर उनके तर्क को काट कर वाणी को बाण बना करके भी।
हाँ, अब बस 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 यही ठीक है, लेकिन तीर क्यों उठा लेते हैं आप? ये तीर ना उठाया करिए।
कभी हमने तीर नहीं उठाया, वाणी को बाण बनाया है, <laughs> बीड़ा भी बनाया है, ये मत भूलना, वाणी को बीड़ा भी हमने बनाया, वाणी को बाण भी बनाया।
अब बानी
क्योंकि आप बहुत सुंदर श्रोता हैं, बहुत सुंदर लाइजनर है, बहुत सुंदर ह्यूमर है आपका, और बहुत सुंदर रिसीविंग माइंड है आपका, इसलिए हम आपको, और ये तारीफ आकर्षण के लिए भी नहीं कर रहे हैं, ये भी हम बहुत उथली, हाँ राम कथा, हाँ तो ये वीणा भी हमारी वाणी है और बाण भी हमारी वाणी।
नहीं नहीं नहीं, राम कथा की है, संदर्भ राम कथा का है।
हम राम भक्तों को ये बताना चाहते हैं कि केवल वीणा नहीं है वाणी, बाण भी है, सिर्फ परिचय कराना है।
प्रभु जी, बात हो रही है, संदर्भ याद आया 1960 के आसपास का है, वो एकदम से बातचीत में ध्यान आ गया। विनोबा भावे जी 1960 में गए और जो जो डकैत दस्यु थे बीहड़ में गए और उन्होंने उनको कहा कि मुख्य धारा में आए, और वो, वो उन्होंने एक पंक्ति जो मैंने उसमें आपको उद्धृत की थी, बैर न कर काहू सन कोई, राम प्रताप विषमता कोई। और वो ये बात वहां पे उन्होंने कोट किताब में कोट है। तो वो ये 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 दृष्टि नहीं हो सकती क्या कि एक,
ये दृष्टि हुई है, इस दृष्टि ने ही बहुत कमाल किया है, तो बहुत से मुसलमानों ने राम मंदिर का स्वागत किया है, पर इसके दृष्टि के बाद भी बहुत लोगों ने राम मंदिर का विरोध किया है।
हाँ।
इसके बाद भी बहुत लोगों ने यह कहा है कि अब तुम अपने घरों से निकलो, अपनी अपनी मस्जिदें बचाओ, जगह जगह मस्जिदें बनाओ, वरना ये तुम्हारी हुकूमत को छीन लेंगे। क्या बेहूदी बातें बोल रहे हैं, क्या बेतुकी बातें बोल रहे हैं।
हम्म, ये तो बेहुदी बात है, बेतुकी बात है,
तो इससे यह सिद्ध हो गया कि इन्हें इस चौपाई के या इस विनोबा भावे की वार्ता जो रामचरितमानस की चर्चा है, संदर्भ है, उससे इन्हें कोई लेना देना नहीं है।
संदर्भ है।
ये साम दाम के आदमी नहीं है, ये दंड के आदमी है। राम जी का ये प्रभाव है, राम जी का ये चरित्र का एक सिद्धांत है। राम जी पहले विनय करते हैं, जब विनय से नहीं मानता है तो प्रभाव बतलाते हैं, फिर बाण उठाते हैं और फिर समुद्र को भी ठिकाने लगाते हैं।
आपके लिए राम की संदर्भ में जब बात करें तो रामचरितमानस आप बार बार कोट कर रहे हैं, संदर्भ भी वही है, तो आपके लिए वो कौन सी पंक्ति है जो सबसे ज्यादा आपको प्रभावित करती है राम के संदर्भ में या पूरे?
हमारे लिए रामचरितमानस की एक पंक्ति बहुत प्रिय है।
हम्म।
अब राम के संदर्भ में, किसके संदर्भ में, हमारे लिए तो प्रिय है।
हाँ,
जही विधि हो ही नाथ हित मोरा, करो सो बेगी दास में तोरा।
सरेंडर,
सीधा शरणागति, कहानी खत्म। मेरी गाड़ी तेरे हवाले, तू जाने तेरा काम जाने। हम आ गए, चाहो तार दो चाहो मार दो, जो मन करे सो करो। हम तुम्हारी प्रेयसी, तुम हमारे प्रियतम, हम तुम्हारे पुत्र, तुम हमारे पिता, सब नाते तुम संग जोड़े, नेह लगाई तुमसे। अब हमारा कोई लेना देना, हमारा अधिकार खत्म हो गया है अपनी जिंदगी का। तो हमें ये लगता कि वो हमसे ऐसा करवा रहे हो, हम कर रहे हैं।
तो चमत्कार जो आपने एक शब्द इस्तेमाल किया था, वो चमत्कार इसी संदर्भ में करते हैं या होता है या
राम जी के लिए करवाते हैं वो। हमारे पास गॉड गिफ्टेड है, हमने कोई तपस्या नहीं की, हम ईश्वर नहीं है, हमारे पास कोई ऐसी सिद्धि नहीं है, हम कोई महात्मा भी नहीं है, हम तो एक दासानुदास हैं। गुरु जी ने जो हमें दे रखा उस प्रसाद का प्रभाव है कि लोग आते हैं, हम उनके मनोभाव के बारे में बता देते। यूं कहें तो डमरू बजाना, डमरू बजाकर लोग आते हैं, उससे हम उन्हें राम से जोड़ देते हैं। हमें अच्छा लगता है कि किसी बिछड़े पिछड़े को, हमें पता है हम भारत को सुधार नहीं सकते, हॉस्पिटल बंद नहीं करवा सकते, लेकिन चार बिखरे हुए लोगों के चेहरे पर मुस्कान ले आए, हमारा काम हो गया।
लेकिन आप ठीक है, लेकिन जब आप ये करते हैं चमत्कार तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि सनातन धर्म का तो जो विराट स्वरूप है ना, जिसमें प्रकृति पूजा है, सूर्य है, चंद्रमा है, नक्षत्र है, ग्रह हैं, उनकी आराधना है, जल देते हैं, तुलसी है,
हम भी आराधना ही बतलाते हैं हनुमान जी की, हम अपनी आराधना नहीं बतलाते, साधना भी नहीं बतलाते, आराधना ही बतलाते।
तो लोग चमत्कार को नमस्कार करने लगते हैं और लोग सनातनी को लगता है कि यहाँ पे आप डोर नीचे कर देते हैं, लकीर ऊपर करने के बजाय नीचे कर देते हैं।
बे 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 बेतुकी बात है। हम जैसे को तैसा सठे साठ्यम समाचरित, वो फूंक लगा के ठीक करते, लोगों को खुदवाते हैं। हम उनके लिए एक नया वर्जन लेकर के आ गए कि हमारे हनुमान जी का भी तो प्रभाव देख लो यारो, तुम्हें धर्म बदलने की क्या जरूरत है। बस ये प्रयोजन है हमारे सनातन के इस चमत्कार।
आ, तो इसका मतलब ये है कि अगर वो उधर चमत्कार दिखाते हैं,
तो हम भी दिखाएंगे वो भी रियल वाला।
अच्छा वो रियल नहीं है।
अब ये हमने कभी देखा नहीं, ये कभी देखा नहीं, पर हम रियल वाला दिखाएंगे, ये हमने अपना देखा है, इसलिए बोला हमने।
हाँ हाँ बिल्कुल, आपके पास अपना है।
हाँ, हमारा पास अपना है, उनके पास क्या है वो जाने, पर अपना वाला तो हमारे पास जो है, हम ईश्वर नहीं है, भगवान या महात्मा या सिद्धि नहीं, पर जो है वो किसी से कम नहीं।
हाँ,
इतना कह सकते जो है अद्भुत है, अद्भुत है।
जो है वो उधर देखें एक बार फिर से दृश्य, आपका चेहरा मुस्कुराता हुआ देखें।
इनकी तरफ <laughs>
आपका चेहरा मैं उधर देखता हूं, फिर थोड़ी देर बाद मैं आपको देखता हूं।
यहां तो बहुत से बदलते रहेंगे, आपको देख देख करके बदल रहे हैं।
हाँ, आ, तो वक्त एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद इसी पॉइंट पे फिर से हम आएंगे आपके साथ।
<laughs>
और आज बातचीत का जो सिलसिला जुड़ा है किससे, आपको मालूम है ना, बागेश्वर धाम से। मैं वहीं पे फिर से लौटता हूं। चलो quick, very quick, continue rolling.
लाओ जल लाओ जल
हाँ दे दो।
दादा गलबड़ तो नहीं जा रहा हूं।
बिल्कुल बहुत परफेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट, बिल्कुल नहीं। चले चले, देर ना करो बेटा, बाकी लोग भी बैठे हैं। हंसते हुए जरा सा एक बार आ जाएंगे हमें। क्या बात है, मुस्कुराता हुआ चेहरा, वो सौम्य और सौम्यता के साथ यहाँ पे एक बार फिर से मैं मौजूद हूं बातचीत के सिलसिले को जोड़ने के लिए। हाँ, ये बात अब अच्छी हुई। वो राम कथा का प्रभाव भी यही होता है कि जो, जो है संत महात्मा जब पैर अपने अंदर कर ले तो उसके बाद उसका सुनने का प्रभाव कुछ और बढ़ता है। <laughs> प्रभु जी, लोग कह रहे हैं कि सवाल ये पूछा गया कि सियासत जो है उसमें राम को लाने की क्या जरूरत है। विपक्ष तो अक्सर ये बात कहता है कि वो जो है राम को सियासत में लाते हैं।
दो दंड हैं, धर्मदंड, राजदंड।
धर्म से राजनीति चलती है, राजनीति से धर्म नहीं चलता। एक सिद्धांत पहले ये समझ लें, राम से राजनीति है, राजनीति से राम नहीं।
हम्म
भारत के जगे हुए लोगों को इस शक्कर सुगर रूपी परहेज से बचना है कि राम राजनीति का विषय नहीं, आस्था का विषय।
हम्म
राम वोट बैंक नहीं है, राम पावर बैंक है। राम किसी की बापौती नहीं है, राम व्यापक है। राम सहज हैं, सरल हैं, सुशील हैं, सुजान हैं, लेकिन सबके हैं,
सोलह गुण है, पूरे संपन्न है,
संपन्न, लेकिन सबके, सबके,
तो फिर विपक्ष के भी हैं।
विपक्ष के भी और पक्ष के भी।
तो आप फिर फिर आप फिर वो सवाल क्यों उठाते हैं कि अगर वो गंगा में डुबकी लगाएं, गंगा में वो डुबकी लगाएं, वो अगर जनेऊ पहने, वो अगर महाकालेश्वर जाएं, आपने नहीं कहा।
हमने नहीं कहा ये बात, हमने लोगों ने कहा ये राजनीतिक विषय है, ये टिप्पणियां राजनीतिक हैं।
मैं तो मैं तो पूरे उस पर
एक दूसरे को नीचा दिखाकर खुद को सुपर पावर बनाना ये राजनीति है, और शत्रु की भी महिमा गाना ये धर्मनीति।
हम्म
ये हमने राम जी से सीखा है, अपने आचार्य चरण से ये सीखा है।
तो कोई शत्रु नहीं है इस देश में किसी का,
इस देश में शत्रु कोई है ही नहीं। लड़ाई तो अच्छे विचार और बुरे विचारों की,
उधर भी है। मतलब अब मैं कहना चाहिए कि
उधर भी हमारे तो अपने में है, हम तो मजहब पे भी नहीं ले जा रहे हैं, हमारे तो कुछ हिंदू भी आगी के लगे अपने अपने ठटरी के भरे न कटा, हाँ ना काटने योग्य हैं अपने, जो अपने होकर जिनके पूर्वज राम की पूजा कर करके मर गए, जिनकी माताजी श्री रामचंद्र कृपालु भजमन से प्रातःकाल का प्रारंभ करती थी, वो कहते थे राम की प्रमाण दो ठटरी के भरे।
हाँ हाँ तो
हमारे तो अपने हैं, हमारा सिद्धांत इनके विचारों को बदलना है और राम पर सियासत नहीं होनी चाहिए।
तो ये तो इस देश का एक कैरेक्टर है, मूल है। ये बात सच है कि मैं तो खुद कहता हूं कि इस देश के जो नायक हैं, लोकनायक हैं, सांस्कृतिक पुरुष हैं, अगर आप नहीं मानते भगवान को, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान नहीं कहते हैं, लोकनायक है।
हम्म राजा मान लो,
तो एक शब्द हमने सैंतालीस में लिया, उसको कहा कि हम सेकुलर कंट्री बनेंगे, पचास में हमने उसको ले लिया। तो इस शब्द से परहेज क्यों करते हैं आप? हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं,
बिल्कुल परहेज नहीं है, पर सेकुलर का मतलब राम विरोधी नहीं,
बिल्कुल नहीं।
सेकुलर का मतलब कृष्ण विरोधी नहीं, सेकुलर का मतलब साधु संत पाखंडी नहीं, सेकुलर का मतलब ये पाखंड नहीं।
हाँ, तो दूसरों को गाली भी नहीं।
हाँ, यही हम इनको बता रहे हैं।
हाँ,
सेकुलर का मतलब ये नहीं, सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि आप राम काल्पनिक कहो। सेकुलर का मतलब ये भी नहीं कि रामचरितमानस पे उंगली उठाओ।
चलाओ।
सेकुलर का मतलब ये भी नहीं कि फाड़ो और जलाओ। सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि आप जो है आ, मंदिरों के ऊपर टिप्पणियां करो और या मंदिरों को ध्वस्त करो। सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि सनातनीय बहू बेटियों को प्रायोजित तरीके से फंसा करके उनके पैंतीस पैंतीस टुकड़े करो। और सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि आप पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाओ।
सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि राजनीति के लिए तुम राम के हो जाओ फिर रावण के खानदान के बन जाओ। सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि तुम कृष्ण की जगह कंस के गुणगान गाओ।
हम्म
सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि तुम समय के साथ साथ सभी मजहबों के हो जाओ। सेकुलर का मतलब है जिसे जो अच्छा लगे सो माने।
हम्म ये ये जो
अपने अपने राम सेकुलर का मतलब है।
हाँ, तो आपने जो आखिर अंतिम वाक्य बोला कि अपने अपने राम, और जो तुम्हारा अपने तुम्हारी आस्था है उस पर रहो, डटे रहो।
सेकुलर का मतलब बेझिझक हम नहीं है साहब विरोधी, पता नहीं भारत के लोगों ने हमारी छवि क्या बना रखी है।
तो जब आप कहेंगे ना कि पाकिस्तान को भी हिंदू राष्ट्र बनाना है या हिंदू राष्ट्र बनाना, तो अब आप लीजिए फिर, अब आप अभी तो कह रहे हैं फिर अब फिर वहां पर
हाँ बनाना ही है, अगर बनेगा बन बना, अगर बनता है तो क्या बुराई, हम वेलकम कर रहे हैं। विभीषण को राम जी ने गले लगाया और हम अगर लगा लें तो क्या बुराई कर रहे हैं। क्या अद्भुत बात करते हैं आप भी। राम जी ने विभीषण को, जो दुश्मन का भाई है, राक्षस है, लेकिन परम भक्त, अब वो आ गया तो बानर भालू बोले कान में, अरे ये भेद लेने आया, भेद लेने, पटवा दस सीसा, भेद लेने आया है, मारे जाएंगे, हार जाएंगे। राम जी कहते हैं हमारा सिद्धांत है, शरण में आया है वो भेद लेने आया, अब वो मारने भी आया है तो हमें मौत स्वीकार है, पर शरण में आए हुए को मरण नहीं होगी। राम जी का सिद्धांत। अब कोई आ जाए कि हमें हिंदू राष्ट्र स्वीकार करना है, और बेचारे पाकिस्तान वाले वैसे ही कंगाल है, तो हम मना थोड़ी कर देंगे, आओ यार, welcome to you my dear.
अच्छा, अच्छे संबंध होने चाहिए।
बेझिझक अगर वो बना रहे हैं तो बना रहे हैं तो कायदे में तो फायदे में, कायदे में नहीं तो बिल्कुल।
हम्म हम्म तो आप संदेह करते हैं।
हम तो साहब देखो भाई, तो भाई रसगुल्ला खाएं, शुगर से परहेज करें, ऐसा नहीं हो सकता है। आप रसगुल्ला खाओ, शुगर से परहेज करो, ऐसा नहीं हो सकता कायदे में।
तो लोग कहते हैं कि सामंजस्य बनेगा कैसे, ब्रिज कैसे बनेगा अगर संदेह से देखते रहेंगे एक दूसरे को। पाकिस्तान के संदर्भ में बात नहीं कर रहे हैं हम, करें समाज में, अपने ही समाज में समरसता को लेकर बात हो रही है, क्योंकि समरसता की ही बात हो रही है, एकता की बात हो रही है।
हाँ हाँ, समाज में सामाजिक एकता की, राम मंदिर उसी का प्रतीक है।
जी मैं मानता हूं। तो समरसता की जब बात हो रही है तो उस समरसता में संदेह ना हो किसी को किसी से, संदेह ना किया जाए।
हम्म हम्म
और जब ये माना जाए कि इसमें कि भाई ये ये है, ये हमारे देश का राष्ट्र का ना, ये भी एक पुरुष है या स्त्री है, और इस पे कहीं कोई भेद नहीं होना चाहिए,
भेद एक पक्ष से नहीं मिटेगा, दोनों तरफ से।
कैसे मिटेगा? हाँ,
प्रेम एक तरफा होता है तो वो प्रेम नहीं होता, एक तरफा प्रेम होता है। प्रेम तो योग से है, जितना हम चाहें उतना तुम चाहो, तब एकता होगी।
अच्छा, अगर शादी जिसको कह रहे हैं कि ये लव जिहाद है, ये रास्ता नहीं है,
बिल्कुल भी नहीं। शादी रास्ता थोड़ी है, प्रेम रास्ता है। शादी भर क्यों, उन दोनों तरफ होना चाहिए।
प्रेम के बाद अगर शादी हो जाए,
हिंदू बेटियां ही क्यों, कुछ उधर से भी तो आनी चाहिए।
हम्म। आप तराजू जब पकड़ते हैं तो तराजू धीरे से उधर झुका देते हैं। मैं सोचता तराजू बीच में पर रहे, आप धीरे से उधर कर देते हैं तराजू, हाँ?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं करते,
तराजू धीरे से उधर डंडी मार देते हैं आप।
बिल्कुल भी नहीं। हम दोनों पक्षों को लेकर चल रहे हैं, लेकिन हमने कहा ना कि हम, हम सत्य बोल रहे हैं, न्यायपूर्ण बात बोल रहे हैं।
हाँ हाँ
भाई आप कहते हैं रोटी बेटी एक करो, हम हाँ कह रहे हैं, उधर से भी तो करो।
हाँ,
आप भाईचारा के नाम पे गरबा में घुस करके और हाँ और कांड करके चले गए, हम भाईचारा मानते रहे, तुम भी तो बहनचारा करवाओ।
नियत वाली बात है। तो दोनों तरफ फिर नियम लागू, दोनों तरफ नियम तो दोनों ही तरफ लगता है गुरुजी।
<laughs> बराबर। अब भाई अब किसी को बुरा लगे तो I am very not sorry.
नहीं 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 नहीं, नहीं बुरा की बात मैं तो कह रहा हूं, मैं तो साफ बोलता हूं कि दोनों तरफ चले बराबर, बात बराबर हो।
दोनों तरफ बात टक्कर की होनी चाहिए।
हाँ, जहां प्रेम है तो मैं तो कह रहा हूं राम है केवल, मेरी पंक्ति यही है सिर्फ, केवल प्रेम प्यारा जान ले सो जानन हारा।
राम ही केवल प्रेम प्रेम, जान ले जो जानन हार।
अब सवाल यह है कि मंदिर बन रहा है और आप जा रहे हैं,
हाँ हाँ, बाईस को अद्भुत आनंद, वो जीवन।
निमंत्रण जब मिला तो पहली प्रतिक्रिया क्या थी आपकी?
निमंत्रण हमें मिला तो हमें लगा कि ये बागेश्वर हनुमान जी के लिए निमंत्रण आया है कि तुम मत रह जाना, हिंदू राष्ट्र का बिगुल तुमने बजवाया है, तो अब तुम
ये मंदिर हिंदू राष्ट्र का बिगुल है।
बिगुल है बेझिझक। हम कहते हैं एक रास्ता हम खोल के देते हैं प्रश्नकर्ता को,
हम्म।
हिंदू राष्ट्र का बिगुल।
और इसके बाद फिर आपने जो सी लाइन छेड़ी थी,
ज्ञान बापी, कृष्ण जन्मभूमि, संस्कृत में संस्कृत, संस्कृति संस्कृत का प्रचार
हम्म हम्म
और लोगों के सद्विचार और हिंदू राष्ट्र की यात्रा। हमें कागज पे नहीं चाहिए, दिलों में चाहिए।
हम्म यानी आप ये कहते हैं कि संविधान में वो लिखा है तो लिखा रहे,
हमें उससे कोई मतलब ही नहीं, दिलों में हो जाएगा संविधान।
लेकिन अगर वो संविधान में लिखा है तो हमको पालन करने का पूरा पूरा वो है।
संविधान हमारे दादाओं परदादाओं ने संविधान स्वीकार किया है, हमारी पीढ़ी दर पीढ़ी और इस भारत में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति को करना अति अनिवार्य है। हमारा धर्म है अब संविधान, इसमें कोई सिद्ध संदेह नहीं।
अच्छा, मैं मैं पूछ ही लेता हूं एक सवाल आपसे, ऐसा क्या करें वो सामने वाले जिससे आपका मन मान जाए कि नहीं हाँ ये अब बदल गए हैं? ऐसा कौन सी चीज आपके लिए लुकमान हकीम से?
जैसे हम लोग रहे अहिंसावादी और शांत प्रिय, वैसे तुम हो जाओ।
हाँ हाँ, कुछ लोग आए, आतताई आए, तो इसमें तो हिंदू भी राजा थे, आतताई थे, दोनों पक्षों के थे, तो वो आए, उन्होंने आतताई थी, लेकिन देश आजाद हो गया सैंतालीस के बाद।
दोनों पक्ष के थे, दोनों पक्षों, लेकिन जो थे व्यक्ति के व्यक्तिगत तक आप रहो, आस्था तक नहीं।
हम्म,
आपके लिए अगर हम आतताई हैं तो आप हम पे टिप्पणी करो, हमारी खिंचाई करो, हमारे ऊपर निर्दयता करो, राम पर नहीं।
तो देश तो अकबर से नहीं चलेगा, ना जहांगीर से चलेगा, ना
ना बाबर से ये रघुबर से चलेगा।
गांधी से।
बाबर से नहीं, रघुबर से।
गांधी।
रघुबर मतलब राम जी।
राम जी मतलब गांधी के राम।
हाँ नहीं, ऐसा नहीं कह सकते, राम सबके हैं, राम सबके हैं।
हाँ हाँ वही मतलब राष्ट्रपिता है ना वो तो।
राष्ट्रपिता के भी राम हैं, महात्मा गांधी राष्ट्रपिता के भी राम हैं, हमारे भी राम हैं, आपके भी राम हैं, सबके राम हैं।
हाँ हाँ हाँ। वो इतना बड़ा राम भक्त है कि जब गोली लगती है तो कहता है हे राम।
रा हे राम,
तो आपको तो इसमें कहीं कोई
कोई परहेज नहीं, कोई दोष नहीं। लोगों ने समझा नहीं है हमें, एक पक्षीय समझ लेते हैं लोग।
हाँ हाँ ये ये आपके ऊपर ये है एक
हम एक पक्षीय नहीं, हम एक पक्षीय नहीं है, हम न्यायपूर्ण तरीके से बात करते हैं।
समयक समरसता
सम्यक समरसता, एकता, संप्रभुता, अखंडता,
और एक शब्द और है आजकल एकत्व।
एकत्व, वो एकता, एकत्व उसी का पर्याय है।
हाँ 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 हाँ।
सम्यक समरसता, एकता, अखंडता, संप्रभुता,
तो आपने इतने सवाल, मैं बिल्कुल एकदम अंतिम छोर पे आ रहा हूं, इतने सवाल उधर उठा दिए। जातिगत गणना क्या है फिर, और वो लोग कौन?
फिर फिजूली की बात है।
हाँ?
जातिवाद बढ़ाना ही कैंसर है, जातिवाद करना ही कैंसर है।
जाति गणना, तो जाति गणना वो कराना चाहते हैं इसलिए कि वो जो हाशिए पे लोग हैं उनके बारे में।
ये बेतुकी बात है। इस देश में जाति गणना से ज्यादा बेरोजगारों की गणना होनी चाहिए।
आप इसको किस तरह से देखते हैं जाति गणना को?
हम तो बेफिजूली का टाइम बर्बाद करना सोचते हैं। आप बेरोजगारों की गणना करवाओ, भूखे कितने मर रहे हैं इनकी गणना करवाओ, कितने लोगों पे मकान नहीं है इनकी गणना करवाओ, कितनी जगहों पर अत्याचार हो रहा है, अन्यायपूर्वक जेल में डाले जा रहे हैं लोग, इनकी गणना करवाओ यार। कितने किसानों के घर लुट गए, फांसी लगा ली कर्ज में, इनकी गणना करवाओ। तो मैं गणना करवानी ही है, उनकी गणना करवाओ जो बेचारे नौकरी के लिए तरस तरस के मर गए। तो मैं गणना करवानी ही है, तो जिनके गांव में पानी और सड़क और रोड और लाइट नहीं है उनकी कब गणना करवाओगे यार? कब गणना करवाओगे बाबर के इतिहास कितने पढ़ाए जा रहे हैं?
तो उनकी गणना नहीं है।
कब गणना करवाओगे कि अकबर के इतिहास पढ़ाया जा रहा है? इनकी गणना करवाओ। वहां राम राज्य स्थापना की बात करते आप और गणना जातियों की करवा रहे, गरीबों की और बेरोजगारों की गणना होनी चाहिए। स्टॉप डैम कितने बनने चाहिए इसकी गणना होनी चाहिए। किसानों को पानी कितना मिलना चाहिए इसकी गणना। बुंदेलखंड में सबसे ज्यादा दिक्कत है स्वास्थ्य की, इसकी गणना करवाओ। हॉस्पिटल नहीं है जहां हम रहते जिस जिले में, उस जिले की खस्ता हाल है हॉस्पिटल के नाम पर। आज तक हम लोगों को हॉस्पिटल के नाम पर एक व्यवस्था नहीं मिल पाई। ट्रामा सेंटर भी ठीक नहीं है, इमरजेंसी केसेस के लिए भी ठीक नहीं है। हम जहां रहते हैं वहां पर पानी की व्यवस्था नहीं है। हम जहां रहते हैं जिस गांव में world tourist place Bageshwar Dham है, वर्ल्ड टूरिस्ट प्लेस, एवरी ऐसा कोई देश जो भारत से मित्रता रखता है उस देश का आदमी ना आया हो आज तक, लेकिन उस देश के अंदर का खस्ता हाल, उस गांव के अंदर का खस्ता हाल, सड़कें नहीं है, कीचड़ में भक्त चलते हैं, दंडवती परिक्रमा लगाते हैं कीचड़ में, बसाते हुए वापस आते हैं, फिर नहाते हैं, दर्शन करने के बाद भी नहाते हैं लोग, क्योंकि चलने के लिए सड़कें नहीं। इसकी भी तो गणना हो यार। आप जाति गणना की बात करते, इस पर आवाज इस देश में कब उठेगी?
तो सरकार के आपके पास तो दोनों लोग आते हैं, उनके कान काहे नहीं पकड़ते हैं आप?
हम सरकारों से प्रार्थना नहीं करते।
तो कान पकड़ लीजिए ना आप एक बार, वो
अब हमने तो आपके द्वारा बात पहुंचनी होगी, अगर वो समझदार होंगे तो समझ जाएंगे, और ना समझ होंगे तो इनको तो राम भी नहीं समझा सकते।
समझ जाए।
बेझिझक हम बहुत कोई बेतुकी बात नहीं, न्यायपूर्ण बात बोलते।
हम्म, ये तो
किसी को इसी बातों पे लोगों को हमसे बुरा लगता
लोगों ने कहा कि मुसलमानों से या क्रिश्चियनिटी से इतना ज्यादा परेशानी नहीं हुई, दर्द।
जितना हिंदुओं में रहने वाले दोगलों से।
अब आप ये शब्द इस्तेमाल करते हैं तो मैं ये शब्द तो नहीं कहूंगा, उनसे हुई जिन्होंने तालाब पे पानी पे प्रतिबंध लगाया, कुएं पे प्रतिबंध लगाया, घोड़े पे चढ़ने पे प्रतिबंध लगाया, शादी में बैठ नहीं सकता, उनसे हुई।
हमको ये लगता है कि इस देश में लोगों ने समझा नहीं राम राज्य को, ना राम को। जिन्होंने ये किया मूर्खतापूर्ण किया, हम इसके विरोध में, लेकिन सबके अपने अपने कायदे हैं। लेकिन आपको जो अधिकार है उस अधिकार का दुरुपयोग भी तो ना हो।
मंदिर में सबको प्रवेश
बागेश्वर धाम पर है, बाकी की पता नहीं,
होना चाहिए।
बेझिझक
और आज आपसे, आज आपसे अगर राम सबके हैं तो एक सब, सब, सब में राम है, हम ब्रह्मा सर्वम खल्विदम ब्रह्मा।
राम सबके हैं तो सब में राम है। और हमारी मांग तो बहुत अद्भुत हुई, जब हमने मांग की और किसी ने हमको चर्चा की, बहुत बड़े भारत के व्यक्ति ने कि आप क्या चाहते हैं, उनका राम मंदिर में कुछ सब समाजों के लोग रखो पुजारी के रूप में।
हम्म, हम्म।
तो उसकी आंखें डबडबा गई कि आप ये क्या बात बोल रहे हो, आप हो कौन? हमने कहा हम ब्राह्मण हैं, पर हम हिंदू हैं और हिंदुस्तानी वासी हैं, सब जाति का एक एक दो दो व्यक्ति रखो।
उसको भी आरती करने का अधिकार है।
आरती पूजा करने का अधिकार सबको है, किसको नहीं, पर जो परंपरा है, परंपरा का पालन, वेद पाठ, नियम प्रोटोकॉल, जिस पद्धति से शास्त्रों ने पूजा बतलाई है उस पद्धति का अनुभव कैसे, उसके जो आचार्य बैठे हैं वहां पर जो बैठे हुए हैं, गुणज्ञ है, राम मंदिर का ट्रस्ट भी है, ट्रस्ट निर्णय लेगा कि ये योग्य है, योग्य योग्य का निर्णय ट्रस्ट लेगा ना।
मतलब योग्यता में अगर सब पास हैं तो सबको अधिकार है।
योग्यता में अब वो ट्रस्ट का निर्णय, वो ट्रस्ट का निर्णय, योग्यता।
आप ही मानते हैं कि ये ये वाला हिस्सा बरैया का छत्ता है, इसमें अभी हाथ देने की जरूरत नहीं है।
ऐसा तो हम बिल्कुल भी नहीं मानते कि कोई भी हिस्सा हमारे लिए बर्रैया का छत्ता है, पर जो हमें अधिकार बोलने का है, किसी के ऊपर अधिकार हम नहीं जता सकते।
हम्म, हम्म।
किसी के ऊपर हम आपके ऊपर अधिकार नहीं जता सकते हैं कि आप हमसे ये प्रश्न नहीं कर सकते। आपको सीट मिली है प्रश्न करने की तो आप करोगे।
आपको लगता है कि हिंदू धर्म में, सनातन में सबसे ज्यादा परेशानी अगर हुई तो ये इसी जाति व्यवस्था से ही हुई?
हमारे ऊपर जातिवाद से हुई, सबसे ज्यादा जातिवाद से हुई।
हुई।
हम तो भारत अखंडता की बात कर रहे हैं ना, एकता की बात कर रहे हैं ना, क्यों कर रहे हैं, क्यों भाग रहे हैं?
और इसका इसका एक सोल्यूशन जाति गणना नहीं है।
जाति गणना अगर होता तो कहीं अभी हमने सुना है, आपकी न्यूज़ ने दिखाया होगा कि किसी प्रदेश में जाति गणना हुई है, वहां सॉल्यूशन मिल गया होता।
हम्म।
मिल गया होता शायद बिहार में।
हम्म। एक दो सवाल बस उसके बाद। चमत्कार आप जब करते हैं तो आप ये मानते हैं कि चमत्कार जो है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण आपके पूरे जीवन में रहा या आपका जो कथा वाचन है, भगवत कृपा?
भगवत कृपा, गुरु कृपा,
चमत्कार से लोग अट्रैक्ट होते हैं, नमस्कार करते हैं चमत्कार से?
चमत्कारिक व्यवस्था है। लोग हमारे पास चमत्कार नहीं है, हमारे पास तो समाधान है गुरु कृपा का, क्योंकि हम जादूगर नहीं हैं कि ताली बजवाने के लिए हम आपको आपका नाम या आपका परेशानी बताएं और ताली पिटवाएं और शोबाजी करें और चल दें।
हम्म। हम्म।
हम समाधान देते हैं, नाम बताने वाले हम कोई जादूगर नहीं।
हम्म। और जो बाद में परंपरा के बहुत सारे लोग आए और आ हैं, मौजूद हैं, वो वो लोग जैसे बहुत सारे लोग हैं जो इस तरह से पर्ची निकालते हैं, ये करते हैं,
जैसे अब सबकी अपनी अपनी पद्धति, हम किसी के बारे में कुछ कह नहीं सकते। सबके ऊपर भगवत कृपा कुछ ना कुछ तो लाइट है, तब तो चार लोग उनके पास हैं। अब ज़्यादा है कम है ये निर्णय हमारा नहीं, सब पे कुछ ना कुछ तो कृपा है। आप यहाँ बैठे, आपके ही नाम का आदमी होटल में प्लेट साफ कर रहा था, तो आप पे कुछ ना कुछ तो कृपा है कि आप धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री से क्वेश्चन कर रहे हो, कुछ तो है भैया जी कहें।
तो हाथ जले हुए हैं, अब आप, आपके भी हाथ थोड़े जले हुए इसलिए नहीं बोल रहे हैं अब आप, मतलब ये इस, इस बारे इस प्रश्न पर कि नहीं बोलना है इस पर अब आप नहीं।
<laughs> कैसे हाथ जले? नहीं, हमने कभी बोले ही नहीं। कब बोला?
हम्म।
किसी के विरोध में नहीं बोला। जो हम गाली देने वालों के विरोध में नहीं बोलते, अब कब बोलेंगे हम? हमारा ये सिद्धांत नहीं। हाथ जलने से वो डरते हैं जिनके हाथ कमजोर हों। हम पहले ही जले बैठे हुए, हमें क्या आग जलाएगी? हम तो सनातन की आग में पहले ही जले बैठे हैं। हमारे तो कूट कूट रंग रंग डीएनए में खून खून ब्लड ब्लड में सनातन जला हुआ है और राम का प्रचार जला हुआ है। हम राम के प्रचार को करके ही मानेंगे, रामत्व को हम जन जन में जगा के ही मानेंगे। और रही बात आप जो संकेत करना चाह रहे हैं, किसी से कोई विरोध नहीं, किसी से कोई दिक्कत ही नहीं। हम तो कहते हैं जिसमें क्षमता हो उसे पर्ची बनानी चाहिए, प्रसाद हो, कृपा हो, पाखंड ना हो, कृपा हो।
वो प्रसाद
तो हमारी दम जितनी है हम उतना बोलते।
और सनातन को इससे कमजोरी नहीं होती।
हाँ, दिक्कत ना हो, कमजोरी हो सकती। हमारे, हमारा अक्सर एकांत का एक क्वेश्चन है खुद से, हम अक्सर अपने से क्वेश्चन करते हैं और आपको हम पहली बार बता रहे हैं, किसी को हमने आज तक नहीं बोला।
हम्म। हम्म।
हम अपने आप से क्वेश्चन करते हैं कि तुम्हें क्या परहेज करना चाहिए।
हम्म।
तब हमारे भीतर का धीरेन्द्र कृष्ण बोलता है, बेटा तुमसे अगर एक भी भूल हो गई तो दसों सालों तक कोई महात्माओं पे भरोसा नहीं करेगा, इसलिए कभी कोई भूल ना करना।
जो पाखंडी हैं उनकी तरफ इशारा है आपका,
किसी पाखंडी है कौन? हमारी नज़र में हमें कोई मिला नहीं, और जो है परिणाम परमात्मा उनको देता है। हाँ, ये सारा खुद की तरफ है।
बिल्कुल एकदम
कहीं आप हमको तो नहीं पाखंडी कह रहे?
नहीं। मैंने एक शब्द भी नहीं बोला।
<laughs>
<laughs> मैंने एक शब्द भी नहीं बोला आपको, वो तो हमने कहा इशारा जो है।
तो फिर, तो फिर पोटली खोली जाए।
<laughs> मैंने एक बार भी नहीं, देखिए आप डरा देते हैं बीच बीच में हमें, बीच बीच में आप हमको भी डरा देते हैं, लेकिन मुझे एक सवाल आपसे पूछना, बचपन के एक दो स्मृतियां जो आपको याद आती हैं, जो लगता है कि शायद किसने कभी नहीं पूछा, कभी कौन सा ऐसा क्षण जो आपको लगता है, यही मैं जानना चाहता।
<laughs> हमसे हमारे बारे में किसी ने नहीं पूछा। <laughs> जो आते हैं सब अपने बारे में पूछते हैं और इसी में हमारे सोलह साल गुजर गए और बस हमारे बारे में हमसे कोई नहीं पूछता।
हाँ।
हमारी स्मृतियों में सब अभाव की रही, स्मृतियाँ अभाव की रही। अब तो ठीक है, उनको याद करते हैं हर पल। हम उसी खोई हुई ज़िंदगी में रहते हैं, हमको बहुत मज़ा आता है।
हम्म
हम बहुत इनसाइड आदमी हैं, आउटसाइड हमारा कुछ है नहीं ज़्यादा, इनसाइड हम जीते हैं।
हम्म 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 हम्म।
किसी से आपको लगता होगा, पता नहीं आपके मन में ऐसा क्यों प्रश्न आया, कभी भी हम किसी का विरोध विरोध नहीं करते।
नहीं, मैंने इसलिए पूछा क्योंकि जब आप का अभाव शब्द इस्तेमाल करते हैं और आज जब आप खड़े हैं, जहाँ शिखर पर हैं, शिखरस्थ पुरुषों में, संतों में, हम्म हम्म
हम्म ये भगवत कृपा है, भगवत कृपा, गुरु कृपा। जहां हम खड़े हैं ये बहुत खतरनाक जगह है। पग पग पे गिरेंगे और गिरेंगे तो लौट के उठेंगे। अब हम बहुत खतरे में खड़े हो, परिवार भी दूर है, विरोधी ताकतें भी भयंकर हैं, मौका सबको चाहिए, खूब मजे से।
हम्म हम्म ईर्ष्या करते हैं लोग आपसे?
हमारी ईर्ष्या किसी से नहीं, हमसे लोग कंपटीशन करते हैं, हमारा कंपटीशन किसी से नहीं।
हम्म हम्म
मजे की बात ये है, लेकिन हम उनको भी धन्यवाद देते हैं कि वो हमको शिक्षा दे जाते हैं। वो जब भी बोलते हैं, आसपास की टीम हमें वीडियो दिखाती है, सुनिए आप।
अब आपको लगता है सही समय है कि आपके साथ कोई एक साथी होना चाहिए, जीवन, बस जीवन साथी के तौर पर, क्योंकि ये जब जब यहां पर तक आ जाती है बात तो लगता है कि एक जीवन साथी।
<laughs> प्रश्न नहीं नहीं, ये प्रश्न माता पिताजी से का है, ये हमारा नहीं।
हम्म
हमारे जीवन के बहुत से पार्ट फिक्स हैं, जिन पार्टों का निर्णय हमने नहीं लिया। गुरु कृपा से हमें इस पार्ट का फिक्स है कि आप दरबार लगाओगे, इतना ऐसे लगाओगे।
गुरु ने क्या कहा था कि इस वर्ष के बाद ही
गुरुदेव भगवान ने कहा था कि विवाह करना है, टाइम कोई फिक्स नहीं किया।
हम्म चौबीस में नहीं होता।
अब ये कह नहीं सकते, अगर हो जाए तो कल के दिन कौन ये वीडियो झूठा बने।
नहीं नहीं नहीं, ये नहीं <laughs> लेकिन इतना लावण्य है उसमें, इतनी कोमलता है उसमें, इतना, इतना सौम्यता है कि ये प्रश्न जो है हमने उसी लिहाज से किया था, सिर्फ आपसे सहजता से,
<laughs> हाँ, हम बहुत सहज दास, माँ माता पिता जो आज्ञा देंगे बेझिझक।
मैंने उसी सहजता से किया था।
और हाँ, उसमें बारात वालों का भैया जी कहन हो जाए।
हाँ हाँ, अरे जब वो तो वो तो जहां सौ लोग वहां भैया जी पहुंच जाएंगे। अंतिम सवाल दो तीन जल्दी जल्दी खत्म करते हैं, बिल्कुल, क्योंकि पीछे भीड़ है आपके। उन्नीस सौ चौबीस की यानी दो हज़ार टू ज़ीरो टू फोर की जो पर्ची चुनाव की निकलेगी वो क्या कहती है आपके हिसाब से? पर्ची जो निकाली जाए तो उसे दो टू ज़ीरो टू फोर, दो हज़ार चौबीस पर्ची निकाली जाए,
उन्नीस सौ चौबीस के दो हज़ार चौबीस, अच्छा दो हज़ार चौबीस की हमने कभी राजनेताओं के भविष्य पर पर्चियां नहीं निकाली,
हम पार्टी के पूछ रहे हैं, चुनाव पे पूछ रहे हैं, पर क्या संभावना लगती है?
पार्टी की भी कोई हमने पर्ची, हम कुछ नहीं कह सकते। जो देश का कल्याण की हित की शब्द देगा, वचन देगा, संकल्प पत्र देगा, जो भारत को विश्वगुरु बनाने की ओर अग्रसरी होगा, जो भारत की जनता का कल्याण हित करेगा, भारत के लोग उनको वोट दें।
इस समय में, मौजूदा समय में किसको लगता है कि आप किसके पास,
राजनीति पर कोई टिप्पणी नहीं हमारी।
क्योंकि दोनों लोग आपके आपके तालाब में आते हैं पानी पीने,
सब आते हमारे तालाब में नहीं, पर बागेश्वर हनुमान जी के तालाब में सब आते हैं, हम भी वहाँ पानी पीते हैं। हम तो सिर्फ रास्ता दिखाते हैं, ऐसे पीना चाहिए।
तो दोनों को आप विजयी भव विजयी भव कह देते हैं और जीतता तो उसमें एक ही है।
पर किसी को एक हाथ उठाते हैं, किसी को दो।
तो ये दोनों वाला जो, यही तो सवाल था, ये दोनों वाला हाथ किस पे होता है?
ये ये इनसाइड मामला है।
अच्छा ये तो मैं इसके लिए दू, दूसरे इंटरव्यू का इंतजार करूंगा, और जब मैं यही पहला प्रश्न पूछा वो दूसरा हाथ वो
<laughs> पर इसका मतलब ये मत समझ लेना कि जो जीत जाए उसी पे उठाए, हम ये ना कह दें।
ना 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 मैंने ये नहीं कहा, ये आपने कहा, मैंने कहा वो जो अंदर बैठता है उसको दोनों हाथ जिसको उठाते हैं वो कौन से लोग होते हैं?
हाँ हाँ इस पर हम कोई बात ही नहीं करेंगे, क्योंकि हम राजनीति पर, राजनेताओं पर कोई बात नहीं करते।
हाँ हाँ,
हमारे पास उनके लिए कोई शब्द नहीं।
राहुल गांधी, राहुल गांधी
निशब्द, निशब्द,
तो बोलेंगे नहीं, इतनी भारत यात्रा कर रहे हैं।
निशब्द। राजनेताओं पे हम बोलते ही नहीं ना, किसी पे नहीं बोलते।
हम्म हम्म
आप उठाओ हमारे इंटरव्यू, हमने इंटरव्यू किसी भी इंटरव्यू में बोला नहीं बोला,
व्यक्ति, व्यक्ति विशेष, उनकी नीति, कार्यविधि, यात्रा।
किसी के भी बारे में नहीं बोलते। राजनीति से संपन्न, राजनीति से संपन्न किसी भी व्यक्ति।
लोग कहते हैं कि आपके बारे में कि आप बहुत जबरदस्त मार्केटिंग के भी आदमी हैं, बिजनेस आप समझते हैं और टेलीविजन बहुत अच्छी तरह से जानते हैं आप।
लोगों का ये ज्ञान और ये भ्रम बरकरार ईश्वर बनाए रखे।
टेलीविजन तो आप बहुत अच्छा जानते हैं। एक ही दो लोग हैं जो इससे पहले मैं राजनीति में भी एक ही दो लोग हैं और आपके साधु संत समाज में भी एक ही दो लोग हैं जिन्होंने टेलीविजन को बहुत अच्छी तरह से समझ लिया। उसमें से लोग कहते हैं एक आप भी हैं जिनको टेलीविजन को बहुत अच्छी समझ है।
नहीं, हम बहुत ही सहज बस जीते हैं। आपने कहा कि इंटरव्यू लेना है, कोई तैयारी नहीं, बैठ गए, इंटरव्यू लियो। जो न्यायपूर्ण बातें हम मंच पे बोलते हैं, जो टीम में बोलते हैं वो आपसे कह देते हैं। बस हमारे इनसाइड और आउटसाइड ट्रांसपेरेंसी है। दरअसल मामला ये अच्छा है और इनसाइड आउटसाइड ट्रांसपेरेंसी बहुत बेहतरीन है, इसलिए शायद लोगों को, लोग हमारे लिए नहीं आते।
हम्म
हम जो बोलते सत्य उसके खरीदार हैं।
हम्म हम्म
इस दुनिया में जो सत्य बोलेगा उसके खरीदार निश्चित होंगे।
ये तो सच है कि इस पोटली में बहुत सारा चीजें हैं, बहुत आशीर्वाद है, बहुत पुण्य है, बहुत प्रताप है, बहुत तपस्या है। प्रभु इस तपस्या को आगे अक्षुण्ण रखे, नहीं लगे, वही मैं कह रहा हूं, अक्षुण्ण रखे और ये आगे बढ़ती रहे।
किसी की नज़र न लगे।
लेकिन ये बात सच है कि ये दो हाथ किसके लिए आशीर्वाद के लौटते हैं, ये ये प्रश्न ज़रूर रह गया। लेकिन इसको फिर कभी किसी दिन के लिए मुलतवी करते हैं और राम फिर उस, उसमें भी जवाब नहीं देंगे आप, देखेंगे उसको देखेंगे।
ये प्रश्न छोड़ के फिर बाकी।
लेकिन ये बात सच है कि एक बार फिर से आपसे मुलाकात होगी और राम वहां अयोध्या में मुलाकात होगी।
हाँ, पर समुदाय बहुत ज़्यादा रहेगा, मिलेंगे, सीताराम होगी।
हम्म सीताराम होगी आपसे। बहुत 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 आपका आभार।
आपका बहुत बहुत, आपको बहुत बहुत साधुवाद।